नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 28 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, सीमियन लाइंस को लेकर ये बड़े कंफ्यूजन्स में है। कोई कुछ बोलता है, कोई कुछ बोलता है, चीज़ें समझ में नहीं आती और ज़िंदगी पर कुछ परेशानी भी चल रही है जिसके एवज में इनको लगता है कि ये सीमियन लाइंस मुझे तो परेशान कर दिया। तो ऐसा बहुत से लोगों के साथ होता है ना। कभी-कभी क्या होता है ना, कुछ ऐसे इंडिकेशंस होते हैं जो आपके हाथ पर ही बनते हैं। अगर कोई उसके विषय में नेगेटिव बोलता है ना, तो आप उससे अपनी ज़िंदगी को रिलेट करने लगते हैं। जैसे कुछ इधर ही मेरे पास बहुत से मैसेजेस वगैरह आते थे और मेरे बहुत शागिर्द थे, वो मुझसे क्वेश्चंस करते थे कि गुरुजी ये बताइए कि मेरे हाथ पर क्रॉस है सूर्य पर्वत पर, तो मैं तो लाइफ में कुछ भी नहीं कर पाऊंगा। जबकि ऐसा कुछ नहीं होता, क्रॉस का ऐसा कोई साइड इफेक्ट होता ही नहीं है। वो एक लाइन से सिर्फ मान लिया जाए अगर सूर्य पर्वत पर आपके ऐसे कोई इंडिकेशंस बन गया तो कोई मूर्ख व्यक्ति इसको क्रॉस बोल देगा और बोलेगा आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। तो वो मूर्ख कैसे है वो मैं आपको बता देता हूं। ये एक सीधी सूर्य रेखा है और इस पर एक कट्स हुआ ये, तो एक कट से क्या हो जाएगा? इतनी सीधी सूर्य रेखा से ये बताओ आप, कुछ भी नहीं होगा। ये एक नॉर्मल डिस्ट्रैक्शंस को इंडिकेट करते हैं, जो नॉर्मल कंसंट्रेशन इशूज को इंडिकेट करते हैं। अगर आप सूर्य को जल दीजिएगा वो चीज़ें ठीक हो जाएंगी, उसमें कहीं कोई समस्या वाली बात नहीं है। मैं इंडिविजुअली किसी पर कोई एलिगेशन या कोई ये नहीं लगा रहा हूँ, ऐसा मत समझिएगा। मैं एक बात बता रहा हूँ, आपके ही प्रश्न थे, आप ही इस चीज़ को लेकर चिंतित रहते थे, बस उसी भ्रांति को दूर कर रहा हूँ। अब बहुत से लोग बहुत तरह की बातें करते हैं, जैसे सीमियन लाइंस के विषय में किसी ने इनको नेगेटिव बता दिया या फिर कुछ वीडियोस वगैरह को देखे होंगे, इसके एवज में कुछ नेगेटिव इन्होंने सुन लिया होगा, तो इसको लेके बड़े चिंतित है कि अभी इनके ज़िंदगी पर कुछ अच्छी चीज़ें नहीं हो रही हैं, कुछ परेशानी आ रही है, जिसके एवज में इनको लग रहा है कि ये सीमियन लाइंस का असर है और मैं बहुत परेशान हूँ। तो देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है। जो परेशानी आपके साथ है वो परेशानी किसी और के साथ भी हो सकती है और वो कोई ज़रूरी नहीं है कि उसके हाथ पर सीमियन लाइंस होगा ही। तो इनके ज़िंदगी पर जो परेशानी थी उससे तो मैं रूबरू हूँ, मैंने इनको स्पष्ट बता दिया बिना इनसे पूछे इनके वर्तमान अवस्था के विषय में और इनके जीवन पर किस प्रकार से परेशानी चल रही होगी उस विषय पर मैंने पूर्णतः टिप्पणी कर दी। मैं ये प्रत्यक्ष रूप से बोल रहा हूँ, आप लोग के समक्ष बोल रहा हूँ, मैंने इनसे कोई भी क्वेश्चन नहीं किया। अब परेशानी क्या है इनको, देखिए पहले सीमियन लाइंस के मत, आ, मतलब को समझिए आप, इसके पूरे ही फल को समझिए। तो अगर आपकी हार्ट लाइन और मस्तिष्क रेखा ऐसे मर्ज कर जाए तो इसको हम सीमियन लाइंस कहते हैं। मतलब दो रेखा एक में मर्ज कर जाए इसको सीमियन लाइंस कहते हैं। नो डाउट ये उतनी ताकतवर रेखा नहीं है जितनी ताकतवर अगर आपकी इंडिविजुअल रूप से मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा होगी।
इस ये तो मैं मानता हूँ, ये एकदम मैं मानता हूँ, लेकिन इतनी कमज़ोर भी रेखा नहीं है कि इसके एवज में आपकी ज़िंदगी ही तबाह हो जाए, आप कुछ भी नहीं कर पाओ। इतनी कमज़ोर भी रेखा ये नहीं है। मैंने बहुत से सीमेन लाइंस वाले व्यक्तियों को देखा है, वो लाइफ में बहुत कुछ करते हैं, बहुत आगे भी हैं, बहुत अच्छे भी हैं। तो फिर इसका मतलब क्या होता है? देखिए, इसका मतलब सिर्फ इतना ही होता है कि आप संतुलित नहीं रह पाएंगे, या तो दिमाग से ज़्यादा सोचिएगा या फिर दिल से ज़्यादा सोचिएगा। क्या होता है ना, जब आपकी मस्तिष्क रेखा एक इंडिविजुअल रहती है, हृदय रेखा एक इंडिविजुअल रहती है, मतलब दोनों ही हिसाब से अगर लॉजिकल तर्क देखा जाए तो दोनों ही रेखा के एवज में आप दोनों ही तरीके से बहुत संतुलित होते हैं और एकदम संतुलित मानसिकता के व्यक्ति होते हैं, जिसके एवज में चीज़ों को अच्छे तरीके से सोच पाते हैं और रिलेट कर पाते हैं, साथ ही साथ ज़िंदगी पर कुछ इसके एवज में कर पाते हैं। अगर किसी जातक के हथेली पर यह दोनों मर्ज कर जाए तो यहाँ पर दो ही केस होगा, या फिर पहला केस ये होगा, या तो वो दिमाग से सोचेंगे या वो दिल से सोचेंगे। अब यहाँ पर बात आती है एक्सपीरियंस की, तो मैंने जितना हाथ देखा है, बहुत हाथ देखा है, देखता ही रहता हूँ, उस एवज में एक एक्सपीरियंस मेरे अंदर डेवलप किया, इस, इसको मैं प्रत्यक्ष रूप से बता रहा हूँ, बहुत से लोगों की ज़िंदगी पर मैंने देखा है कि ऐसे लोग बेसिकली दिल से ज़्यादा सोचते हैं, भावुक होते हैं। और अगर इस एवज में बुद्ध फिंगर छोटी हो जाए तो मैं प्राय वीडियोस में बताया करता हूँ कि 30 वर्षों तक डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स होती है। तो पहला दिक्कत क्या हो गया, ये लोग दिल से ज़्यादा सोचते हैं, भावुकता ज़्यादा रहती है, इमोशन से ज़्यादा रहता है। और दूसरा चीज़ मैंने क्या बताया, बुद्ध फिंगर छोटी है, ऐसे व्यक्ति दिल से ज़्यादा सोचते हैं और साथ ही साथ डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स रहती है। तो अगर ये लोग किसी चक्कर में फंस जाएं, अब देखो मैं और एक चीज़ आपको दिखाता हूँ कैसे इनकी चीज़ें मैंने पकड़ी, कैसे इनकी कमी को मैंने पकड़ा। इनके एक डिस्टर्ब शुक्र वाले भी है, तो ऐसे व्यक्ति को प्रॉब्लम्स किस चीज़ में हो सकता है, आप खुद ही सोचो। अब एक तो डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स थी, दूसरे भावुक व्यक्ति थे, तीसरे महज 28 वर्ष की इनकी आयु है, चौथे इतने डिप्रेशन में है क्यों, पांचवा ये घरेलू अवस्था इनकी अच्छी है क्योंकि इनका शुक्र बहुत ज़बरदस्त है और इनका चंद्रमा बहुत बढ़िया है और बाकी बृहस्पति भी अच्छा है, सन मरकरी भी अच्छा है। तो इस एवज में घरेलू दृष्टिकोण से ये चीज़ें अच्छी मुझे दिख रही है। तो फिर दिक्कत कहाँ हुई होगी, मेरी दिक्कत, इनकी दिक्कत कहाँ हुई होगी, ये बताओ आप। तो एक शुक्र वलय जो डिस्टर्ब था इनका, उसके एवज में कुछ प्रारंभिक रिलेशंस में प्रॉब्लम्स को दर्शाती है और इमोशनल टच होने की वजह से ऐसे जातक उससे निकल नहीं पाते हैं। तो ये इनके प्रभावित करेगी 30 वर्षों तक आयु तक, और डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स थी जिसके एवज में बुद्ध फिंगर छोटी मुझे प्रतीत हो रही थी। यहाँ पर से क्या होता है ना, ऐसे लोग खुद को ही कोसते रहते हैं कि मैंने ही कोई गलती की है या मेरी ही हथेली में दिक्कत है। ऐसा कुछ भी नहीं है, सब समय है, सब परिस्थिति है। इस एवज में आप इतना परेशान मत होइए, इतना चिंतित मत होइए, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, आप ज़िंदगी पर कुछ नहीं करोगे, आपके जीवन रेखा पर कोई भी राहु रेखा नहीं है, भाग्य रेखा स्पष्ट है, शुक्र बड़ी अच्छी है, बृहस्पति अच्छी है और एक सूर्य रेखा डेवलप कर रही है, कुछ ना कुछ लाइफ में कर ही लोगे, बहुत बड़ा नहीं लेकिन बहुत छोटा भी नहीं, अपने ज़िंदगी का गुजर बसर अच्छे तरीके से कर लोगे, इतना कुछ आप लाइफ में ज़रूर करोगे।
ये कंफर्म है। तो इसलिए इस बात को लेकर चिंतित ना रहें, ये सीमेन लाइंस का बेसिकली फल है। तो जितने व्यूवर्स इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर उनके किसी के हाथ पर सीमियन लाइंस हुआ तो चिंता मत करिए, टेंशन मत लीजिए। अगर उस एवज में बुद्ध फिंगर छोटा हुआ तो टेंशन मत लेना कभी भी, किसी भी प्रकार से अपने आप को गलत मत समझना। आप गलत नहीं हैं, आपकी गलती नहीं है, ये परिस्थिति है, ये ज़िंदगी पर होनी थी, इसको लेकर चिंता मत करिए, भूल जाइए आज से ही। चलिए जी, ये चीज़ आपने देख लिया, तो ये सीमेन लाइंस का बेसिकली फल होता है। मैंने तो प्रूव कर दिया, मैंने तो दिखा दिया। पसंद आए तो लाइक कर दो, पसंद आए तो जो ज़रूरतमंद व्यक्ति उनको शेयर कर दो। मैं आपसे शेयर और लाइक का ही उम्मीद करता हूँ और हमेशा ही करता रहूँगा। दिल से आपके लिए आभार, प्यार व्यक्त करता हूँ कि आपने मुझे इतना सम्मान दिया। अभी चलिए इनके हथेली पर आगे चलते हैं। अब पॉजिटिव चीज़ को दिखाएंगे, फिर नेगेटिव चीज़ों पर विचार करेंगे। तो नेगेटिव चीज़ तो मैंने पूर्णतः दिखा दी, वो नेगेटिव ही था। अब नेगेटिव चीज़ पर विचार करने का मतलब ही खत्म हो गया। पॉजिटिव अवस्थाएं क्या थी, किसके एवज में मैं इनको ये टिप्पणी कर रहा हूँ कि आगे की ज़िंदगी आपकी अच्छी है, किस एवज में मैं इनको आश्वस्त कर रहा हूँ कि आपके आगे की ज़िंदगी अच्छी है, उस वो समझना काफ़ी ज़रूरी है ना। तो एक बेहतरीन सा दिखने वाला शुक्र, मतलब प्रॉपर लेविश लाइफ का फल मिलता है, ज़िंदगी काफ़ी अच्छी होती है, परिवार से संपन्न होते हैं, ज़िंदगी पर विशेषकर दिक्कतें नहीं आती हैं। तो ये शुक्र बहुत ज़बरदस्त है, फुटबॉल नुमा आकृति के साथ है, मतलब मज़ेदार लाइफ रहेगी, एकदम लेविश रहेगी, एकदम लेविश लग्जरी से भरी हुई। उसके बाद एक ज़बरदस्त आपकी जीवन रेखा है जिसके एवज में राहु रेखा है ही नहीं, तो इससे बड़ी भाग्य एक थी वो मैं बताऊंगा, इससे बड़ी भाग्य की अवस्था क्या हो सकती है, इससे बड़ी खुशनुमा अवस्था क्या हो सकती है किसी भी जातक पर, के ज़िंदगी पर, जिसकी राहु रेखा बिल्कुल भी ना हाथ पर हो, उनके ज़िंदगी पर स्मूथनेस रहता है। एक भाग्य रेखा दिख रही है हमें, बहुत ताकतवर नहीं है लेकिन भाग्य रेखा जरूर है, जहां पर से यह जिंदगी पर अच्छे ही फल को दर्शाती है, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। अगर किसी के भी जातक के हाथ पर भाग्य रेखा रहती है तो वो बढ़िया फल देती है, लेकिन अब यहां पर से डिपेंड करता है कि परिस्थिति, भाग्य रेखा की अवस्था। अगर भाग्य रेखा की अवस्था शानदार है तो आपकी ज़िंदगी की परिस्थिति बड़ी शानदार रहती है। अगर भाग्य रेखा की अवस्था थोड़ी मीडियम में रहे तो वही थोड़ा बहुत फल देती है, बहुत ज़्यादा नहीं दे पाती। अगर लो स्तरीय रहे तो बहुत कम देती है, लेकिन भाग्य रेखा रहने के बाद इतना ज़रूर होता है कि पैसे आते हैं, चाहे वो थोड़े से आए या बहुत ज़्यादा आए या फिर कम आए या फिर मीडियम में आए, तो वो डिपेंड करता है भाग्य रेखा के कंडीशंस पर। तो भाग्य रेखा आपकी अच्छी थी, मध्यम स्तरीय थी, तो पैसे आएंगे ही आएंगे, तो ये पॉजिटिविटी ही है। बाकी एक सूर्य रेखा डेवलप कर रही है फिलहाल तो डेवलपिंग स्टेज में, मतलब जातक थोड़े फ्लक्चुएट तो रहते हैं, लेकिन क्लर्क लेवल की नौकरी प्राप्ति का योग है, पैसा ठीक ठाक जिंदगी पर कमा लेते हैं। और बाकी चंद्रमा प्रबल है, मंगल भी अच्छा है, सन मरकरी अच्छा है, बृहस्पति अच्छा है, दार्शनिक सोच के हैं, तो कहीं ना कहीं अपने ज़िंदगी पर कुछ बड़ा कार्य कर लेते हैं, दर्शन शास्त्र की ज्ञाता होते हैं, मतलब समझदारी काफ़ी अच्छी होती है। और जो व्यक्ति समझदार है वो पैसे तो कमा ही लेता है ना। बस एक खुशी की बात है कि जल्दी ऐसे जातक को विशेषकर स्वास्थ्य की प्रॉब्लम नहीं होती, हल्की फुल्की होती है, वो लापरवाही के ही वजह से होती है। अगर उस पर केयर किया जाए, ठीक तरीके से रहा जाए, तो वो समस्याएं भी नहीं परेशान करती हैं।
तो इस एवज में आपकी जीवन रेखा काफ़ी अच्छी थी, शुक्र का पर्वत काफ़ी अच्छा था, मंगल काफ़ी अच्छा था, चंद्रमा काफ़ी अच्छा था, बृहस्पति भी अच्छा ही है, खराब नहीं है, और आगे की ज़िंदगी भी अच्छी ही है। चूँकि मैं जीवन रेखा से देख रहा हूँ, भाग्य रेखा भी साथ ही है, जहाँ पर से आगे भी फल को ये दर्शा रही है। चिंता मत करिए, आगे के लिए प्रयास करिए। बहुत बड़ी ख्याति, बहुत बड़ी कामयाबी तो नहीं, लेकिन इतना ज़रूर है कि ज़िंदगी अच्छे तरीके से बीते जाएगी। तो अभी इनके प्रश्न थे कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा। तो देखिए, जैसा आपका शुक्र है ना, बड़ा खतरनाक रहेगा। हाँ, प्रारंभिक समय में स्ट्रगल, स्ट्रेस, इस इन सब चीज़ों का यह परिचय करा रही थी। इसके अलावा तो कोई मुझे विशेष तकलीफ नहीं दिख रहा है। बाकी शुक्र प्रबल है तो ज़िंदगी काफ़ी अच्छी ही रहती है, ज़िंदगी पर ऐशो आराम रहता है, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। अभी आपके जीवन रेखा को हम कवर कर देते हैं। तो डिपेंडेंसी बचपन से रही है, लेकिन कुछ आयु के बाद ये खत्म हो गई है। बाकी प्रोग्रेस लाइन अच्छी थी, तो अच्छे घर में जन्म हुआ होता है, लालन पालन अच्छे तरीके से हुआ होता है। अठारह वर्ष के आयु के बाद से डिपेंडेंसी खत्म हो जाती है। एक दिक्कत आपकी थी चौबीसवें साल की आयु में, पच्चीसवें में एक तरक्की थी, फिर आगे भी आपकी ज़िंदगी ठीक ठाक चल रही थी। एक अट्ठाईसवें में कोई दिक्कत थी, फिर आगे थोड़ी ठीक चली। उनतीसवें में एक तरक्की, तीसवें में एक दिक्कत, उसके बाद भी ज़िंदगी ठीक ठाक चली, एकदम स्मूथ चली है। छत्तीसवें में एक तरक्की, चालीसवें में फिर ज़िंदगी स्मूथ चली। एक छियालीसवें साल में, एक आपकी बावन साल में, फिर एक आपके अंठावन में, बासठ में है, फिर आगे भी जीवन रेखा स्मूथ चली। एक आपकी पचहत्तर में, पचहत्तर के बाद भी ज़िंदगी अच्छी है। मतलब लाइफ लाइन आपकी पतली है, ये बहुत ज़्यादा खुशी की बात है। और राहु रेखा इस पर नहीं है, ये भी बहुत ज़्यादा खुशी की बात है। और आगे की ज़िंदगी में स्मूथनेस है, चूँकि जब जीवन रेखा स्मूथ रहती है ना, एक दो अमाउंट में राहु रेखा नहीं दिखती है या फिर एक दो अमाउंट में प्रोग्रेस रेखा दिखती है, तो इसके एवज में ज़िंदगी पर कुछ कुछ एजेस में कामयाबी ही नज़र आते हैं। आपका एकदम से ये नहीं होगा, एकदम से आप डाउनफॉल पे नहीं जाओगे, धीरे धीरे करके आगे ही बढ़ोगे। चूँकि छत्तीस वर्ष के बाद की भाग्य रेखा थोड़ी प्रभावित थी, जहाँ पर से थोड़ी समस्याएँ हो सकती हैं, लेकिन फिर भी ठीक है। अगर उस समय तक भाग्य रेखा बन गई तो बहुत खुशी की बात है, बहुत आनंददायक बात है ये। लेकिन जीवन रेखा की स्मूथनेस की वजह से ज़िंदगी पर जब जिस चीज़ की इच्छा होती है वो पूर्ण हो जाती है। लेकिन ऐसा भी नहीं कि पूर्णतः इच्छा आपके पूरे होते हैं, ऐसा भी कुछ नहीं है। अगर आप मेहनत करोगे तभी आपकी इच्छाएँ वगैरह पूरी होंगी। तो मेहनत करने पर फोकस करिए, पिछली बातें भूल जाइए, जो बातें बी-, जो बातें बीत गई उसको वहीं पर छोड़ दीजिए, बढ़िया रहेगा आपके लिए। तो ये इनके क्वेश्चंस थे, बाकी इनके आगे के ज़िंदगी को मैंने कवर किया। बाकी अभी इनके हथेली का हम पूर्णतः एनालिसिस करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। स्क्वायर पाम है, मध्यम एज के बाद ऐसे जातक सफलता को पाते हैं, और मध्यम एज के बाद बेसिकली सफलता मिलती ही मिलती है, एकदम मिलती है। उसके बाद आपकी गद्देदार अवस्था है तो ये भी एक राजयोग कारक हथेली को दर्शाती है। पैंसठ परसेंट राजयोग का फल है, ज़िंदगी काफ़ी स्मूथ बीतती है, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। गुलाबी हथेली है, धन को अट्रैक्ट करती है। मूलतः पैसे की दिक्कत नहीं आती, जब भी पैसे की आगमन हो कहीं ना कहीं से आ जाती है। और एक सबसे खुशी की बात मैं बताऊँ कि प्लैनेट्स आपके काफ़ी उबार लिए हुए कंडीशन में है, स्पेशली शुक्र, जो लग्जरी के सुख को दर्शाता है, जो आपको शौकीन बनाता है। और इंसान शौक मेहनत करके ही पूरा करते हैं ना, तो आप मेहनत करोगे आपको सफलता मिलेगी, चूंकि आपको सफलता पानी है। तो ये इनके प्लैनेट्स के विषय में था। इसके बाद आपके फिंगर, थंब कोई बहुत ज़्यादा ताकतवर थंब नहीं है, तो ऐसे भी बहुत उच्च अधिकारी को लेकर ये कंसर्न तो मुझे नहीं दिखा रहा। बाकी इच्छा शक्ति बहुत ही अच्छी है और ये आपकी यवा आकृति है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। डिज़ायर्स के अच्छे लाइन्स है, तो ये कहीं ना कहीं आपके महत्वाकांक्षी नेचर का परिचय कराती है। सेकेंड फैलेंज आपका थोड़ा सा छोटा है, इवन बहुत ज़्यादा ही छोटा है, जिसके एवज में ये सम्मान की रक्षा करने में प्रॉब्लम्स को दर्शाती हैं। ऐसे जातक खुद टूट जाते हैं, सम्मान की रक्षा करने में परेशानी होती है। तो इसलिए ऐसा काम ही मत करो जिसमें आपको सम्मान की रक्षा करने की ज़रूरत भी पड़े। तो सेकेंड फैलेंज थोड़ा छोटा है, शारीरिक श्रम तो आपको करना ही पड़ेगा, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। बाकी थंब ही थोड़ा छोटा है, जहाँ पर से ऐसे इंसान लीडरशिप की क्वालिटी इनमें नहीं रहती है, ये लोग किसी चीज़ का नेतृत्व नहीं कर सकते हैं, ये लोग किसी के अंडर ही कार्य करते हैं। तो ये थंब के विषय में था। बाकी समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी, ऐसे जातक बहुत समझदार होते हैं, अपने ज़िंदगी को समझदारी के तहत जीना चाहते हैं, लेकिन शुरुआती दौर में कुछ डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स थी, तो उसके एवज में तकलीफ़ें आपकी ज़िंदगी पर आई होंगी। हालांकि अगर इस चीज़ को आपने समझ लिया होगा, कुछ एक, एक दो साल का बात है और एक्सपीरियंस ज़्यादा होगा, फिर आप गलतियाँ करना बंद कर दोगे। फिर देखिए फिंगर के बीच में कुछ गैप है जो आपके खर्चीले प्रवृत्ति की तरफ इंडिकेशंस को दिखा रहा है, जहाँ पर से ऐसे जातक खर्चीले प्रवृत्ति के होते हैं, खर्च अनाप शनाप इन लोगों का होता है। बाकी बृहस्पति फिंगर छोटी सन की बड़ी तो व्यक्ति अच्छे हिम्मती हैं। बृहस्पति फिंगर टेंड कर रही है, धार्मिक आस्था रहती है, सन सैटर्न के अटैचमेंट है, नियमित रूप से जिंदगी को जीते हैं, लेकिन खर्चीले प्रवृत्ति के होने की वजह से वो अनियमित हो जाता है और कोई ना कोई टैलेंट आपके अंदर डेवलप करता है जिसके एवज में आप धन कमाते हो। सैटर्न फिंगर लंबा है, व्यक्ति मेहनती है, मेहनत से अपनी ज़िंदगी पर आगे बढ़ते हैं। सूर्य फिंगर लंबा है, इंसान काफ़ी ज़्यादा ही हिम्मती है, तो हिम्मत मेहनत का कॉम्बिनेशन अच्छा दिख रहा है हमें। इसको बस फलित रूप से अपनी ज़िंदगी पर अपनाना है और अपनी ज़िंदगी को ठीक करने के लिए प्रयास करना है। बाकी आपकी बुध फिंगर हल्की ट्रेंड कर रही है, ये कहीं ना कहीं आपके कैलकुलेटिव पर्सनैलिटी के साथ साथ आपके बिजनेस माइंड को दर्शाती है। तो हो सकता है ज़्यादा तक आगे चल के कुछ व्यापार करने का थिंक रखें, लेकिन वर्तमान समय में तो मैं सजेशन नहीं दूंगा। अगर कुछ नौकरी मिल रही है उस पर ही दिमाग लगाइए आप, कुछ तीस बत्तीस वर्षों के बाद का ही प्रयास करना तो उचित रहेगा। बाकी अच्छी फिंगर है, क्रिएटिविटी अच्छी दिख रही है हमें।
अभी आपके प्लैनेट्स पर चलेंगे तो बृहस्पति अच्छी है, बृहस्पति बहुत खराब नहीं है। नॉर्मल दिक्कत थी वो नॉर्मल ही है, बाकी बृहस्पति में कोई इंडिकेशंस तो फिलहाल डेवलप नहीं कर रहे हैं, लेकिन बृहस्पति है आपकी अच्छी ज़रूर, जहाँ पर से ऐसे व्यक्ति सम्मान को तो पाते हैं, वैल्यू मान सम्मान जिंदगी पर मिलता है। हो सकता है अपने धोखा दें, चूंकि इमोशनल इमोशनल है, अगर कोई ख़राब व्यक्ति आपको मिल गया तो हो सकता है वो आपको परेशान करे, लेकिन बृहस्पति आपको घर से बाहर का या किसी के साथ भी आप रहोगे, जाओगे, बात करोगे तो अपना एक अस्तित्व बना लोगे, अपना वैल्यू मान सम्मान आप जरूर स्थापित कर लोगे। तो बृहस्पति इतना अच्छा ज़रूर है और इतना अच्छा फल आपको ज़रूर देगा। तो बढ़िया बृहस्पति है और ऐसे लोग आगे चल के कुछ बड़ा कार्य भी कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी पर। हायर एजुकेशन के योग को भी यह दर्शाता है, नो डाउट। ऐसे जातक हायर एजुकेशन भी ले सकते हैं और इनका इच्छा भी है कि ये हायर एजुकेशन ले, तो बहुत ही अच्छे चांसेस है, आप ज़रूर लीजिए। और कुछ उपाय हैं नॉमिनल जो मैं आपको दे दूंगा जिससे मानसिक स्थिति आपकी ठीक रहेगी। बाकी यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती तो है। भाग्य रेखा बन रही है छत्तीस के बाद, हल्की हल्की दिख रही है हमें, लेकिन प्रॉपर क्लियर नहीं है। एक डिस्टर्ब शुक्र वाला है जिसके एवज में परेशानी आपने झेला ही आता ही है। लाइन ऑफ एजुकेशन है, व्यक्ति बहुत समझदार है, अपने ज़िंदगी को समझदारी के तहत लेना चाहते हैं। बाकी एक अच्छी सूर्य रेखा है, यहाँ से भी देखो एक अच्छी दो सूर्य रेखा है इवन। तो इस एवज में जातक मेहनत करके ज़िंदगी पर आगे बढ़ते हैं। चूँकि सूर्य रेखा छोटी थी, जहाँ पर से बहुत बड़े अधिकारी की तरफ इशारा तो नहीं करा रही, लेकिन ये आगे चल के बनती भी है, तो इसको लेकर चिंतित मत रहिए आप। और बाकी आप प्रयास करते रहिए। अगर आपका प्रयास एकदम अच्छा रहा, आपने स्मार्टली किसी चीज़ के लिए प्रयास किया, तो उसके एवज में सफलता मिलेगी आपको। और दो सूर्य रेखाएं कहीं ना कहीं सपोर्ट तो करेगी। अभी तो क्लर्क लेवल तक के ही जॉब के आसार हैं। बाकी सन मरकरी अच्छी है, बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले हैं, और मरकरी पर खड़ी लाइन्स इंसान की समझदारी का परिचय कराती है। कुछ बहुत ज़्यादा डेवलप्ड नहीं है, लेकिन बन ज़रूर रही है। जैसे जैसे बनेगी वैसे वैसे आपका माइंड भी विकसित करेगा। जो आप बेवकूफ़ी अभी कर लेते हैं, जो आप जिसकी वजह से डिसीजन मेकिंग की वजह से परेशानी में पड़ जाते हैं, वो आप आगे चल के नहीं करेंगे। चूँकि आपकी सन मरकरी अच्छी है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, लेकिन इसको सपोर्ट के लिए एक लाइंस की आवश्यकता है, क्योंकि नेगेटिविटी ज़्यादा हावी हो रही है, इसमें इंसान मूर्खता कभी-कभी कर लेते हैं। तो ये आपकी गलती नहीं है, कुछ ग्रहों का चाल है, कुछ ग्रहों या कुछ ऐसी अवस्थाएं आपके हाथ पर है जिसके एवज में ये डिसीजन, ये परेशानी आपकी ज़िंदगी पर आ जाती है। लेकिन ये आश्वस्त रहिए, आगे चल के इसके रिगार्डिंग ज़्यादा समस्याएं नहीं आएंगी। आप अपनी गलती से सीखने का प्रयास करिए। तो सन मरकरी काफ़ी अच्छे बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। सीमेन लाइन्स है, जैसा मैंने आपको बताया, इसके फल को जैसा मैंने समझाया, तो इसको लेकर ज़्यादा चिंता मत करो, इमोशंस को थोड़ा कम कर लो, इसके रिगार्डिंग कोई नेगेटिव इंपैक्ट नहीं आएंगे। बाकी ज़बरदस्त आपकी मंगल है, दोनों मंगल कमाल की है, दोनों मंगल आपकी खतरनाक है, जहां पर से ये अच्छी एनर्जी का परिचय कराती है। अच्छे एनर्जेटिक व्यक्ति, अगर आप अपने पराक्रम को समझेंगे ना तो इमोशंस जाएगा कहीं और, फिर इमोशंस को लेके इतना चिंतित नहीं रहेंगे आप। तो अपने आप पराक्रम को समझिए, अपने ताकत को समझिए, अपने बल को समझिए, अपने डेडिकेशन को समझिए, और आपके डेडिकेशन हाई लेवल का है। जितना जल्दी इसको समझिएगा उतना जल्दी ज़िंदगी पर आगे बढ़िएगा। ये दीर्घायु को दर्शाता है, अच्छे स्वास्थ्य को दर्शाता है, ज़िंदगी पर आने वाले कामयाबी को दर्शाता है, लॉजिकल सेंस में चीज़ों को दर्शाता है जो जातक है।
और एक ज़बरदस्त चंद्रमा पैसे के फ्लो बनी रहेगी और पानी से जुड़े हुए कार्य में बेनिफिट या घर से दूर की उन्नति को दर्शाता है, विदेशी धरती से धन लाभ को भी दर्शाता है। कुछ नॉर्मल यात्राओं के योग थे, बाकी साफ सुथरा जिंदगी रहती है। अठारह वर्ष के बाद भाग्य रेखा सक्रिय थी, छत्तीस वर्ष के बाद थोड़ी कम दिख रही है, लेकिन हल्की हल्की बन रही है। जब ये बनेगी तो बहुत ही अच्छा फल जिंदगी पर ये लाती है। बाकी यहाँ से भी कुछ यात्राएं के योग है, जिंदगी पर लास्ट समय में यात्राएं हैं। और एक ज़बरदस्त शुक्र है, मतलब मज़ेदार शुक्र है। जिस भी जातक का शुक्र बढ़िया होता है ना, तो फिर तो मैं सारी नेगेटिविटी को वहीं भूल जाता हूँ, जहाँ पर से एक अच्छी ज़िंदगी, लेविश लाइफ और एक पराक्रम भरी ज़िंदगी को दर्शाता है। और अच्छी वाइफ मिलने के आसार हैं, शादी थोड़ी विलंब से दिख रही है हमें, लेकिन अच्छी पत्नी मिलने के आसार हैं। और मनी मैनेजमेंट के अच्छे लाइन्स है, शुक्र से जुड़ा हुआ कार्य, लेविश लाइफ का सुख, बैठे बैठाए धन संपत्ति के योग, और साथ ही साथ किसी भी कार्य को करने में कंफर्ट रहेगा, वो आपको सारा ही चीज़ आपका शुक्र दे रहा है, जहाँ पर से ज़िंदगी थोड़ी अच्छी रहेगी आपकी। एक अच्छी आपके योग है जो आपके लग्जरी सुख को दर्शाते हैं, वो तो आपको ज़िंदगी पर मिलेगा। बाकी शुक्र बढ़िया है, ज़िंदगी काफ़ी अच्छी रहती है। शादी के बाद के मूलतः भाग्योदय को देखा गया है इस अवस्था में। एक ज़बरदस्त मंगल पराक्रमी है, नॉर्मल टेंशन के योग है, कभी फालतू का टेंशन लेते भी नहीं। ये प्रारंभिक समय में थोड़ा ले भी सकते हैं, उसके बाद तो टेंशन लेने के आसार भी नहीं थे। एक अच्छी मंगल रेखा डेवलप कर रही है, ये भी देख लो, आपकी एक जीवन रेखा आयु दीर्घायु है, और मंगल आपके पराक्रम को दर्शाता है, आपके तेज को दर्शाता है, वो तो ज़िंदगी पर रहेगा। कुछ एक बुद्ध रेखा बन रही है फिलहाल तो अभी इसमें कोई भी स्ट्रेंथ मुझे नहीं दिख रहा, तो इसके विषय में हम चर्चा करेंगे भी नहीं। पैतृक संपत्ति का एक अच्छा साथ वो आपको मिलेगा। तो ये था इनके तले का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप प्रश्न में ऐसा इस तरह का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।